स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग? I hope all of you are very fine और आप लोगों ने अपना दिवाली ब्रेक बहुत ही अच्छे से मनाया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करती हूँ। और मुझे लगता है कि इस बार जिस तरह से क्रैकर्स की आवाज़ें थी, बहुत ही कम थी हर साल की अपेक्षा में। जैसा कि हर साल कई कई दिन पहले से ही क्रैकर्स की आवाज़ें आने लग जाती थी, इस साल तो काफ़ी लगा कि आप लोगों ने उसे इको फ्रेंडली तरीके से मनाया है और इसमें इस बार आप लोगों का बहुत ही बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन है, मैं ये मानती हूँ। और इसके लिए मैं आप लोगों को बधाई देना चाहती हूँ, क्योंकि इस इसे इको फ्रेंडली करने में आप लोगों का बहुत बड़ा हाथ है। बच्चे ही होते हैं जिन्हें क्रैकर्स का इतना शौक होता है, लेकिन इस बार आप लोगों ने अपने इन इमोशंस पे कंट्रोल रखा और दिवाली को इको फ्रेंडली बनाने में बहुत बड़ा साथ दिया है। इसका मतलब हमारे पास एक बहुत समझदार जनरेशन आ रही है। आप लोग ही तो हमारी फ्यूचर जनरेशन है और हमारी फ्यूचर जनरेशन इतनी समझदार होती जा रही है, वो इस बात को समझ रही है कि क्रैकर्स बर्स्ट करने में दिवाली का असली मज़ा नहीं है। दिवाली का असली मज़ा है दिए जलाने में, लाइटिंग करने में, खुश होने में, खुशियाँ बांटने में। तो मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों का इस बार इतना बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा जिसकी वजह से बहुत कहीं कम पॉल्यूशन हुआ है इस बार दिवाली पे, और इसके लिए आप सबको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई हो। और बेटा एक बात मैं और आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि अब जैसे दिवाली चली गई, भैया दूज हो गया, सब क्या हम लोगों ने लाइट्स उतार दी या अब हम लोग लाइट्स उतार देंगे तो क्या अब हमारे यहाँ से खुशियाँ चली गई? क्या ये साल के दो दिन ही ऐसा होते हैं, तीन दिन ही ऐसा होते हैं जब हम इतनी खुशियाँ मनाते हैं और अपने घर को इतना लाइटों से, दियों से सजा देते हैं, इतना खुश हो जाते हैं, सब लोग आपस में मिलते जुलते हैं, क्या हम ऐसे खुश पूरा साल नहीं रह सकते? क्यों नहीं रह सकते? मुझे तो लगता है हमें ऐसे ही पूरा साल खुश रहना चाहिए, पूरा साल अपने घर को लाइटों से जलाना चाहिए, दियों से सजाना चाहिए और खूब खुश होना चाहिए, अच्छे अच्छे कपड़े पहन के खूब अच्छे से तैयार होके अंदर से खुश रहना चाहिए। तो ये तो ऐसा लगता है कि जैसे दिवाली की तो बड़ी ऊपरी सी खुशी हो गई, बड़ी फेक हो गई, क्योंकि अब अगर हमने व्हाट्सएप पे पिक्स डाली तो हम खुश हो गए, स्टेटस पे डाली, डीपी में डाली, फेसबुक में डाली तो हम खुश हो गए, नहीं डाली तो हम दुखी हो गए। इसका मतलब हमारी लाइफ में कुछ नहीं चल रहा। लेकिन क्या ऐसा ही होना चाहिए हमारी लाइफ? क्या हमारी लाइफ में इन इंस्टाग्राम, फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने पिक्स अपलोड किए बिना कोई खुशी नहीं हो सकती? क्या हम अंदर से खुश नहीं रह सकते? हम अंदर से भी खुश रह सकते हैं। कैसे? इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? तो क्या आप जानते हैं कि अंदर से खुश रहने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है? क्या आपने कभी happy hormones का नाम सुना है? हमारे शरीर के अंदर ही हमारे hormones हैं। इतनी तरह के हमारे hormones हैं हमारी बॉडी के अंदर। जो हमारा ब्रेन है वो फंक्शन करता है, उसके अंदर इतनी ग्लैंड्स हैं और वो ग्लैंड्स क्या करती हैं, वो hormones प्रोड्यूस करती हैं।
अगर वो हार्मोन्स हमारी बॉडी में जाते हैं, सारी बॉडी में पास ऑन होते हैं, तो वो हार्मोन्स अपना हार्मोन्स का काम करते हैं और बॉडी के दूसरे फंक्शंस करते हैं। अगर वो हमारे ब्रेन में मैसेजेस देते हैं तो हम उन्हें न्यूरोट्रांसमीटर्स कहते हैं। बहुत सारी ग्लैंड्स हैं जो हमारे शरीर में ये सारा काम करती हैं और जिनकी मास्टर ग्लैंड है पिट्यूटरी ग्लैंड। अब ये ग्लैंड्स क्या करती हैं, ये हार्मोन्स को प्रोड्यूस करती हैं और इन ग्लैंड्स के और इन न्यूरोट्रांसमीटर्स का जो पूरा सिस्टम है उसको हम कहते हैं एंडोक्राइन सिस्टम। तो हमारा ये एंडोक्राइन सिस्टम है जो हमारी पूरी बॉडी को रेगुलेट करके रखता है। क्या आपने कभी सुना है कि डायबिटीज़ में जो इंसुलिन के इंजेक्शन लोगों को लगते हैं तो वो इंसुलिन क्या होता है? वो इंसुलिन एक हार्मोन होता है। अब वो इंसुलिन बॉडी प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है, बॉडी में उसकी कमी हो गई है, तो बाहर से इंजेक्शन दे करके आदमी की बॉडी को रेगुलेट किया जाता है, उसके शुगर लेवल को एडजस्ट किया जाता है। और इसी तरह से थायराइड हार्मोन है। जिन इन हार्मोन्स के बारे में तो हम आजकल बहुत कॉमनली सुनते हैं, डायबिटीज़ है, थायराइड हो गया है, डायबिटीज़ हो गया है, लेकिन आजकल हम और भी तो नए वर्ड सुन रहे हैं, बहुत स्ट्रेस है, बहुत टेंशन है। तो इतने स्ट्रेस और टेंशन किस वजह से है? क्या इसके पीछे भी किसी हार्मोन का रोल है? क्या आप जानते हो ये बात? तो इस सब के पीछे भी हमारे हार्मोन्स का ही रोल है। तो ये हार्मोन्स ऐसा क्या करते हैं हमारी बॉडी में, बताओ कि हम स्ट्रेस है, टेंशन है, एंग्जाइटी है, इनमें आ जाते हैं। क्या आपने कभी सुना है कि अगर हम ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं तो हमारा फूड हमको डाइजेस्ट नहीं होता है, और जब फूड हमको डाइजेस्ट नहीं होता है तो वो एसिड क्रिएट करता है और फिर हमें एसिडिटी हो जाती है। फिर जब एसिडिटी हो जाती है हमारा स्टमक ख़राब हो जाता है, हमें चेस्ट बर्निंग होती है, हमें आ, कभी कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, कभी हमें स्टमक अपसेट हो जाता है, लूज मोशंस हो जाते हैं, कोई ना कोई हमें स्टमक की प्रॉब्लम हो जाती है। फिर जब ऐसे गैस बनती है तो पूरी बॉडी में जाती है, फिर पूरी बॉडी में पेन होता है, फिर कोई ना कोई और वीकनेस हो जाती है, कभी हमें सिर दर्द होता है, कभी हेडेक होता है, तो वॉमिटिंग्स होती हैं। तो ये हार्मोन्स हमारा ये इतना सारा गड़बड़ कर देते हैं, तो क्या हम इन्हें ठीक कर सकते हैं? पहले तो हमें यही नहीं पता था कि हम इन हार्मोन्स की वजह से ये सारी हमें प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। कभी हम मोटे हो जाते हैं, कभी हम पतले हो जाते हैं। अब तो यहाँ पर हो गया कि हमें एसिडिटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, एंग्जाइटी हो रही है। ये नई प्रॉब्लम्स जो आजकल लोगों के एक बड़ा कॉमन टर्म हो गया है कि बड़ा स्ट्रेस है, बड़ा टेंशन है। छोटा सा बच्चा है, फर्स्ट क्लास का बच्चा है, उसको स्ट्रेस है, टेंशन है, एंग्जाइटी है किसी ना किसी चीज़ की। ऐसा क्यों हो रहा है, क्या आपको पता चलता है? एक तो जो हमारा आजकल का लाइफस्टाइल है, जैसा हमारा लाइफस्टाइल है कि हम सारा टाइम मोबाइल के साथ रहते हैं या सारा टाइम हमें टीवी की फैसिलिटी अवेलेबल हो गई है। पहले क्या होता था कि एक बार टीवी देखा, आधा घंटा एक घंटे का प्रोग्राम आता था, उतने में पूरा हो जाता था। सारा दिन के लिए हम उसी को देख के बहुत खुश हो जाते थे कि एक चित्रहार आना है या एक कोई गानों का प्रोग्राम आना है या कोई एक सीरियल आना है, सारा दिन वो हमें काफ़ी वही खुशी दे देता था बस।
लेकिन अब क्या है, सारा दिन टीवी में इतना प्रोग्राम आता है और फिर भी हम खुश नहीं होते। वो हमारे लिए बड़ा फेक हो जाता है, वो खुशी कोई खुशी सी नहीं देती, क्योंकि वो हमारे पास इतना ज़्यादा अवेलेबल है। तो जो चीज़ हमें बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो जाती है तो हम उसकी भी वैल्यू ख़त्म कर देते हैं। कोई हमें वैल्यू ही नहीं रही कि अब हमारे पास वो एक चीज़ है, क्योंकि वो सारा दिन आएगा, कभी भी आएगा, कभी भी देख लो। तो जब कोई चीज़ हमारे पास इतनी ज़्यादा अवेलेबल होती है तो हमें उसकी ऐसी वैल्यू ख़त्म हो जाती है और हम उसे, उसके लिए कोई ऐसी एक्स्ट्रा खुशी नहीं होती है। दूसरा, जो हम खाना खा रहे हैं, अब अगर हम जंक फ़ूड ज़्यादा खा रहे हैं, ये तो सबको पता है कि जब हम जंक फ़ूड ज़्यादा खाते हैं या रेडी टू ईट फ़ूड ज़्यादा खाते हैं तो उसमें न्यूट्रिशन की वैल्यू बहुत ही कम होती जाती है और जितना रिफाइंड होता जाता है फूड उसमें से न्यूट्रिटिव वैल्यू उतनी ही कम होती चली जाती है। और जब न्यूट्रिटिव वैल्यू कम होती चली जा रही है तो इसका मतलब हम जो खाना खा रहे हैं वो सिर्फ हमें टेस्ट दे रहा है और न्यूट्रिशन नहीं दे रहा है। और जब वो हमारी बॉडी में न्यूट्रिशन नहीं दे रहा है तो कुछ न्यूट्रिशियस अंदर भी ब्लड में कुछ न्यूट्रिशन हमारे एब्जॉर्ब नहीं हो रहा है, तो वो जो hormones हैं वो प्रोड्यूस नहीं होते। तो इसका मतलब अगर हमें खाने में अच्छे, हम चाहते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर hormones सही बैलेंस्ड रहें, तो हमारे को अपनी डाइट और जिन चीज़ों के हम कांटेक्ट में हैं कॉन्टिन्यूसली उन पे हमें कंट्रोल रखना होगा। यानी कि हमें जंक फूड को अवॉइड करना होगा और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में ज़्यादा पार्टिसिपेट करना होगा, एक्सरसाइजेस ज़्यादा करनी होंगी, बाहर वॉक ज़्यादा करनी होगी, सनलाइट लेनी होगी जो हमें खुशी देते हैं। अब यही कुछ hormones हैं जो हमें खुशी देते हैं। अब अगर हमारे ब्लड में सही खाना खाने से वो hormones प्रोड्यूस हो रहे हैं तो वो हमें खुशी देंगे। आपको पता है ये चार तरह के hormones होते हैं। Number one is serotonin, oxytocin, dopamine and endorphins. Serotonin क्या है? ये मूड स्टेबलाइजर हार्मोन है जो हमारे मूड को स्टेबलाइज करता है। अगर इसकी राइट क्वांटिटी हमारी बॉडी में बनती है तो ये हमारे मूड को अच्छा स्टेबलाइज करके रखता है, एंग्जाइटी को रिड्यूस करके रखता है, स्ट्रेस को रिड्यूस करके रखता है और हमें डिप्रेशन नहीं होता है। जितने भी जो हमारे एडोलेसेंट एज है, जिसमें हम छोटे बच्चे से लेकर के पहले एडोलेसेंट एज में आ रहे हैं और हमारी प्यूबर्टी की स्टार्ट हो रही है, फिर एडोलेसेंट से फिर हम अगर लेडी है तो मदरहुड में जा रही है और बेबी की फीटस ग्रो कर रहा है, फीटस से बेबी बन रहा है, फिर उसको जो मदर है ब्रेस्ट फीड करती है, ये इन सारी कामों में हमारे hormones का बहुत बड़ा रोल है। अगर ये हार्मोन सही से प्रोड्यूस होते रहें तो हमारी प्यूबर्टी सही टाइम पर आती है, फिर उसके बाद जो है हमारा जो प्रेगनेंसी है वो लेडी की वो सही टाइम पर होती है, क्योंकि उनके जो जितने भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं या जेंट्स के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं वो सही टाइम पर और सही तरीके से ग्रो करते हैं और बॉडी सही डेवलप होती है। और जब बॉडी सही डेवलप होती है तो आगे रिप्रोडक्शन करने में भी उन्हें आसानी होती है और बच्चा अच्छा हेल्दी पैदा होता है। और उसके बाद जब बच्चा होता है तो उसके बाद उसे ब्रेस्ट फ़ीड कराने में भी जो मिल्क का प्रोडक्शन है वो इन हार्मोन्स के थ्रू ही होता है। तो अगर हमारे हार्मोन्स सही बैलेंस्ड मात्रा में बॉडी के अंदर रहते हैं तो हमारे ये सारे जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो बहुत अच्छा होता है। तो जैसा कि मैं बता रही थी कि सेरोटोनिन जो है वो हमारे मूड को स्टेबलाइज करता है। अब सेरोटोनिन कहाँ से आता है, कौन से फ़ूड से आता है, अब आपको ये पता चल गया कि ये हार्मोन्स हमारे खाने से ही बन रहे हैं। इसका मतलब अगर हमें हैप्पी रहना है तो हैप्पीनेस के हमें न्यूट्रिशन लेना पड़ेगा। और ये हमारी बॉडी में बनता है short chain fatty acids, butyrate और एसीटेट नाम के शॉर्ट चेन फैटी एसिड्स हैं, जो अगर हमें खाने में मिलते रहें, ये मीट या जो अगर हम फैट फैट्स खाते हैं मॉडरेट अमाउंट्स में, एवरेज अमाउंट में खाएँगे तो ये हमें बन जाते हैं फैटी एसिड्स और इनसे सेरोटोनिन बनता है। नहीं तो ट्रिप्टोफैन नाम का एक एसेंशियल अमीनो एसिड है। एसेंशियल अमीनो एसिड वो होता है जो एक प्रोटीन का फॉर्म है, प्रोटीन की यूनिट होती है अमीनो एसिड, और एसेंशियल उसको बोलते हैं जो कि हमें खाना खाने से मिलता है। बॉडी हमारी उसको नहीं बना सकती, इसलिए वो बॉडी के लिए बहुत बहुत एसेंशियल है और उसे खाना खाकर ही लेना पड़ेगा। और अगर खाना खा कर के लेना लेना है तो इसलिए उसका नाम एसेंशियल है। और ट्रिप्टोफैन नाम का ये अमीनो एसिड होता है जो कि सीरोटोनिन का प्रिकर्सर है, तो इसे प्रोड्यूस करने के लिए हमें ट्रिप्टोफैन रिच जो है फूड्स खाने पड़ेंगे। जो प्रोटीन हो गया एक तरह से, तो यानी कि प्रोटीन रिच डाइट में आपका आ जाएगा मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स, सोया सोयाबीन और चीज़, फ़िश भी हो सकता है जो लोग नॉनवेज खाते हैं, और बाकी जो पल्सेस हैं वो प्रोटीन रिच हो जाती हैं, चिक पीस हो गए जैसे कि चना। तो ये चीज़ें खाने से हमारा सेरोटोनिन जो हमारे मूड को स्टेबलाइज रखता है, हमें खुश रखता है, ये सेरोटोनिन हमारा प्रोड्यूस होता है। तो इसका मतलब अब आपको ये पता चल गया कि अब अगर आपको खुश रहना है, डिप्रेस नहीं रहना है, टेंशन एंग्जाइटी में नहीं रहना है, तो अपने न्यूट्रिशन को फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो कि ज़्यादा फाइबर रिच डाइट है प्लस प्रोटीन रिच डाइट है, इन चीज़ों को खा करके, और मीट और फैट जो है मॉडरेट अमाउंट में खा करके हमें ये चीज़ों से हमारी डाइट सही हो जाएगी। और जंक फ़ूड हम अवॉइड करेंगे क्योंकि जंक फ़ूड में न्यूट्रिशन है ही नहीं। जब न्यूट्रिशन नहीं है तो फिर हार्मोनल इम्बैलेंस ही करेगा वो, और हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा कैपेबल है अपने आप को बचा करके रखने के लिए। वो हमें बार बार सिग्नल देती है कि हम अच्छा खाना खाएं। अगर हम थोड़ा भी गलत खाते हैं तो वो सिग्नल दे देती है कि हम बीमार पड़ रहे हैं। और कई सालों तक बॉडी कोशिश करती रहती है कि सही खाना मिलता रहे ताकि वो जो हम हम जो है बिल्कुल हेल्दी रहें। पूरी कोशिश में रहती है बॉडी तो हमें और ब्रेन और हमें उस चीज़ को कॉपरेट करना चाहिए। अपनी डाइट को अपने हेल्दी रखना चाहिए, जिसमें कि fibre rich fruit salad vegetables कच्चे जितने भी हम खा सकते हैं, नहीं तो भले पका करके बट फाइबर रिच डाइट ही हमें फ़ायदा देती है। दूसरा है आपका ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन को हम कडल हार्मोन्स भी कह सकते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, इसमें ना कडलिंग का बहुत काम है। प्यार, लव और केयर और शेयर, ये हमें हैप्पीनेस देता है। जैसे कि हम इंडिया में तो वैसे भी लोग इस काम को बहुत पसंद करते हैं कि गली में किसी ने रास्ता पूछा तो हम फटाफट बताते हैं, ये यहाँ पर पड़ेगा ये रास्ता। तो हम बता करके खुश हो जाते हैं, वो जान करके खुश हो जाते हैं। और ये हार्मोन ऐसा है कि इसके लिए कुछ खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो बिना खाए ही ये हमारी बॉडी में ग्रो कर सकता है। कैसे ग्रो करेगा? तो हम क्या करेंगे? हमने उसकी हेल्प करी, हम खुश हो गए। हम खुश हो गए तो हमारा ये हैप्पी हार्मोन, कडल हार्मोन हमारी बॉडी में प्रोड्यूस हो गया। जिसकी हेल्प हुई उसको पता चला एड्रेस, वो खुश हो गया। वो खुश हो गया तो उसके अंदर हैप्पीनेस शुरू हो गई कि किसी ने उसकी केयर करी और रास्ते में उसको रास्ता बता दिया। हम सड़क पे जा रहे होते हैं और पूछ लेते हैं, जी ये रास्ता कहाँ पड़ेगा? तो जो हमारी हेल्प करता है वो बता के खुश हो जाता है और जब हम पूछ लेते हैं हमें रास्ता पता चल जाता है, हमें पता लग करके खुश हो जाते हैं। और ये जो अनकंडीशनल और विदाउट एक्सपेक्टेशन के जो हम किसी की हेल्प करते हैं, इससे ऑक्सीटोसिन बढ़ जाता है। तो अब भाई आज के बाद आप लोगों ने अपना ऑक्सीटोसिन बढ़ाना हो तो कुछ खाने पीने की तो चिंता नहीं करनी, बस आप दूसरों में प्यार बांटो, प्यार लो, केयर करो, शेयर करो और खुश रहो। हो गया हमारा ऑक्सीटोसिन बढ़ा और हमारा कडल हार्मोन हमारे शरीर में पूर्ति कर देगा, हमें दूसरों के साथ प्यार प्यार का व्यवहार बना। तो अब मैं आपको बता चुकी हूँ सेरोटोनिन, हैप्पी हार्मोन और कडल हार्मोन के बारे में, ऑक्सीटोसिन के बारे में। अब जो हमारे दो हार्मोन्स बचते हैं वो है डोपामीन और डोपामीन के अलावा है एंडोर्फिन। अब डोपामीन भी हमारा किसमें आता है? हमारा मोटिवेशनल मॉलिक्यूल इसको कहा जाता है। ये मोटिवेशन जब हमें चीज़ों से मिलता है और स्पेशली जिन चीज़ों की हमें एडिक्शन होती है, जैसे कि कई खाना देख करके हमें देख के ही हमारी आंखों में लालच आ जाता है कि ये तो हमें खाना है। जैसे कि बच्चे देखेंगे चॉकलेट्स को, टॉफ़ीज़ को, उनकी उन्हें एडिक्शन होती है, वो कंट्रोल नहीं कर पाते। या कभी हमने मार्केट में कुछ ऐसा टेस्टी देख लिया, कभी गोलगप्पे देख लिए या छोले भटूरे हैं जिनसे हमें कंट्रोल नहीं कर पाते नॉर्मली खाने को, या ऐसी चीज़ें जो हमें एडिक्शन करती हैं, जैसे कि आ, कई लोगों को अल्कोहल का, ड्रग्स का, स्मोक का एडिक्शन होता है, उनको देख करके ही देख के ही उनको प्लेजर फीलिंग आ जाएगी, तो पहले ही वो हार्मोन जो है ब्रेन आईज जैसे ही देखती हैं उस चीज़ को, जो इस चीज़ की हमें प्लेजर फीलिंग दे रही है वो हमें, और वो पहले ही हमारा हार्मोन माइंड में रिलीज होना शुरू हो जाता है।
तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि हमें बस जो जिन चीज़ों से लालच आ रहा है वो हम फटाफट लेने लग जाएँ कि हमारा तो डोपामीन रिलीज़ हो रहा है। तो बेसिकली हमें आजकल एक नई टर्म आई है डोपामीन फास्टिंग। तो डोपामीन फास्टिंग करके लोग अपने इसको कंट्रोल करते हैं कि अननेसेसरी ये प्लेजर जो एडिक्शन है हमारा बढ़ता ना रहे। तो आ, पता नहीं है कितना सक्सेसफुल है और कितना नहीं बट रिसर्चेस इस पर चल रही हैं कि डोपामिन फास्टिंग करने से भी कोई फ़ायदा होता है कि ब्रेन को या नहीं हमारा ब्रेन रीसेट हो जाता है कि नहीं। पर अभी तक इसके बारे में कुछ एज सच कंक्लूसिव निकल कर नहीं आया कि ऐसा कि अगर हम उसे कंट्रोल करने लग जाएँ तो हमारा ब्रेन रीसेट हो जाएगा और लालच नहीं करेगा। बट ये डोपामीन हमारा रिलीज़ होता है उन चीज़ों से जहाँ से हमें प्लेजर फीलिंग आती है। और एट द सेम टाइम जो हमारा स्टमक है स्टमक में जो हमारी गट है, यानी कि इंटेस्टाइन में जो हमारे बैक्टीरिया माइक्रोबायोम्स हैं, वो इसको रिलीज़ करने में बहुत हेल्प करते हैं। अब जो ये हमारा गट है, ये इसको हम सेकंड ब्रेन भी कहते हैं। तो सेकंड ब्रेन क्यों कहते हैं? क्योंकि जब हम इसे न्यूट्रिशन दे करके हेल्दी और हैप्पी रखते हैं तो ये हमारे happy hormones रिलीज़ करती है। और तो एक तरह से हम उसे हैप्पी रख रहे हैं तो वो हमें हैप्पी रख रही है। तो हमारे एक ब्रेन की तरह ही काम कर रही है, क्योंकि यही यहीं से हमारे ये chemicals happy hormones रिलीज़ होते हैं। तो ये वाले chemicals रिलीज़ करने के लिए हमें अपनी गट को हैप्पी और हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ का ध्यान रख लो कि आप जो खाने में खा रहे हो, वो हमारे बैक्टीरिया को रिलीज़ करने में मददगार होना चाहिए। अगर वो हमारे बैक्टीरिया और सही से रिलीज़ नहीं होंगे तो वहीं से हमारे ये chemicals रिलीज़ नहीं होंगे, समझ गए ना बच्चों? फिर हमारा चौथा आ जाता है एंडोर्फिन्स। एंडोर्फिन्स हमारा आता है रनर्स हार्मोन। तो रनर्स हार्मोन बेसिकली हमारे पेन को किल करता है और हमारे अंदर बहुत खुशी बढ़ाता है। आपने देखा होगा कि जितने लोग एक्सरसाइज करते हैं, रनिंग करते हैं, वो कितना ही दर्द हो रहा है, इतना हैवी वेट लिफ्टिंग कर लेंगे और कितनी एक्सरसाइज करे जाएँगे, बिना दर्द फील करे इतनी दूर दूर तक दौड़ लगा लेंगे, तो ये उनका एंडोर्फिन रिलीज होता है जो एक्सरसाइज से और रनिंग वगैरह करने से रिलीज होता है। और बेसिकली एंडोर्फिन और डोपामिन आपस में थोड़ा सा इंटरकनेक्टेड भी हैं। अगर एंडोर्फिन भी रिलीज होता है तो कहीं ना कहीं वो डोपामिन के रिलीज में भी हेल्प कर रहा होता है। अब डोपामिन तभी रिलीज होता है जब हमारी गट हैप्पी रहती है, हेल्दी रहती है। और ये जितने भी happy hormones हैं ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी हाँ, बहुत इम्यून सिस्टम को भी बहुत इम्प्रूव करते हैं और हमारा स्ट्रेस किल करते हैं, नींद हमें अच्छी आती है, एंजाइटी ख़त्म होती है। तो अब ये, अब इसका मतलब ये नहीं है कि एक तरह का अगर happy hormone हमारा रिलीज हो गया तो हम हर तरह से हैप्पी रहेंगे।
कई लोग खूब पैसा कमा रहे हैं और बहुत खुश होते हैं तो लेकिन फिर भी उनके अंदर वो खुशी नहीं आ रही होती पैसा कमा के भी। क्यों? क्योंकि उनके बाकी तीन तरह के हार्मोन्स एक्टिव नहीं हो रहे, क्योंकि वो सिर्फ़ अपना कमा रहे हैं, वो जो कडल हार्मोन को यूज़ नहीं कर रहे, उसका रिलीज़ नहीं हो रहा है, या फिर प्लेजर सीकिंग हार्मोन जो डोपामिन है वो नहीं ले रहे हैं, वो उनका रिलीज़ नहीं हो रहा है, किसी तरह के प्लेजर को वो नहीं जी रहे हैं, या फिर किसी तरह की एक्सरसाइजेस वगैरह में इन्वॉल्व नहीं है, जो कि व्यायाम, योगा, प्राणायाम, एक्सरसाइजेस, जिमिंग, एरोबिक्स, इन सबसे आती है, या रनिंग करने से, वॉकिंग करने से आते हैं। तो हमें चारों तरह के ही हार्मोन्स अगर हमारे सही से रिलीज होते हैं तो हम हैप्पी रहते हैं, हेल्दी रहते हैं। और इस सब के लिए मैंने आपको बता दिया कि हमारे न्यूट्रिएंट्स बहुत का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। हम जो है फ्रूट्स और vegetable rich, fibre rich diet अगर हम खाते हैं तो हमारे जो माइक्रोबायोम्स हैं, गट है, वो हैप्पी रहती है। और जब वो हैप्पी रहती है तो वो हमारे ब्रेन को हैप्पी रखती है। तो इंटरकनेक्टेड है सारा हमारा, एक ब्रेन यहाँ पर है और एक ब्रेन यहाँ पर है पेट में। तो इसको हमने खूब सारा ध्यान रखना है। अब इस बात का ध्यान रखना, यही सब हम होम साइंस में भी पढ़ते हैं कि अगर हम कौन से हमें न्यूट्रिएंट्स लेने चाहिए, कौन से नहीं लेने चाहिए। अब तो ये सारा सवाल हमारे स्ट्रेस और एंजाइटी रिलीज करने पर भी आ गया है कि हमें आ, कैसे हैप्पी भी रह सकते हैं न्यूट्रिएंट्स के थ्रू। सिर्फ हेल्दी नहीं, हम हैप्पी भी रह सकते हैं न्यूट्रिएंट्स के थ्रू। तो इन सब बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आगे आपकी लाइफ बहुत ही बढ़िया चलने वाली है। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है वो कर लीजिए, ताकि आगे भी किसी तरह के इन्फॉर्मेटिव लेक्चर्स आते रहें तो वो आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। जितने भी लोग देख रहे हैं इसे आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much, bye bye.